नमस्कार, मैं प्रियरंजन और आज के इस एपिसोड में जयप्रकाश पावर वेंचर स्टॉक के बारे में डिस्कस करेंगे। और मैं एक ये विनम्र निवेदन के साथ ये कहूँगा कि जब आप वीडियो देखने के लिए आते हैं तो इस बात को सुनिश्चित कर लें कि आप ज्ञान लेने के लिए आते हैं या ज्ञान देने के लिए। बहुत सारे लोग ज्ञान पेल रहे थे कि इसके फाइनेंशियल्स जो हैं वो काफी वीक हैं, सर आप क्यों इसको सजेस्ट किए हैं? भाई मैं पर्सनली इस स्टॉक को होल्ड किया हूं, मेरी बाइंग सिक्स रुपीज के आसपास का है और मैंने आपको कई बार कहा आप मुझे ही नहीं दुनिया में किसी को भी फॉलो करते हैं तो एजुकेशनल पर्पज से करें। खुद की जो इंटेलिजेंसी है, खुद के जो नॉलेज है उसको इंप्लीमेंट करें किसी भी स्टॉक को बाई सेल और होल्ड करने से पहले। ऐसा नहीं मैक्सिमम लोग क्यों लॉस करते हैं, क्योंकि पहले वो खरीदते हैं और बाद में वो ढूंढते हैं रीजन कि क्यों गिर रहा है, क्यों बढ़ रहा है, कहाँ एग्जिट करे, कहाँ रुके। तो मैं ये कहता हूं कि किसी भी स्टॉक में एंट्री करने से पहले अपने बाइंग के कारण आगे के टारगेट, पीछे कहाँ एग्जिट करना, इसके स्टॉप लॉस पहले ही प्री डिफाइन कर लें और उसके बाद जो भी न्यूज ट्रेंड कर रहा है उस न्यूज के कारण उसके होने वाले इंपैक्ट को कोरिलेट करें। इस प्रकार से ऐसा होगा कि आपको कंफ्यूजन नहीं बनेगा और आप ऐसे डरेंगे नहीं। जयप्रकाश पावर एक सेपरेट एंटिटी है। हमने कहा कि जेपी एसोसिएट से jp POWER का कुछ भी लेना देना नहीं है। जेपी एसोसिएट लगभग 24% की प्रमोटरशिप होल्डिंग ऑन करती है, लेकिन उसके कारण इसके फाइनेंशियल्स या इसके जो ऑपरेटिंग जो ऑप्टिमम कैपेसिटी है उस पर ही कर रही है, उसी को लेकर के कंपनी ने अपडेट दिया तो चाहा कि आप तक भी ये अपडेट शेयर करूं। मैंने ऑलरेडी इन्वेस्टेड कर रखा है और मैं लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करूंगा, क्योंकि पेनी स्टॉक, पेनी तो नहीं करेंगे कहेंगे क्योंकि 12,000 करोड़ के आसपास का है, लेकिन छोटे प्राइस के पावर सेक्टर सेगमेंट में ये स्टॉक मुझे आउट परफॉर्मिंग लगता है, फाइनेंशियल्स भी और टेक्निकली भी। तो एक बार इसके क्या अपडेट्स हैं उसको समझिए। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। सबसे पहले यहां देखें जयप्रकाश पावर वेंचर 12,384 करोड़ की कंपनी है, 8 के प्राइस अर्निंग रेशियो पे ट्रेड कर रहा है, जबकि इंडस्ट्री पी 35 का है, बुक वैल्यू 16 का है। और सबसे अच्छी बात, कंपनी के जो सेल्स रहे हैं वो देखेंगे कि कंटिन्यूअस जो सेल्स है वो ग्रोथ होते हुए दिखा है। अगर ईयरली सेल्स देखेंगे तो इस समय स्टॉक रिसेंट के हाईएस्ट ईयरली सेल्स पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। अगर बात की जाए प्रॉफिटेबिलिटी की तो कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो 1000 करोड़ के ऊपर है, जो रिसेंट का one of the highest number है। ओपीएम देखिए तो 33% है। क्वार्टरली ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे तो कंपनी ने 590 करोड़ के प्रॉफिट डिक्लेयर करे हैं, जो रिसेंट का हाईएस्ट एवर है। मुझे पता नहीं कि आप किस प्रकार से फाइनेंशियल्स देखते हैं या आपको देखने ही नहीं आता है, ये मुझे पता नहीं है। उसके बाद अगर इस स्टॉक में होल्डिंग्स को देखें तो एफआई की होल्डिंग बढ़ी है, डीआई ने थोड़े नॉमिनल होल्डिंग घटाए हैं, पब्लिक की थोड़ी बहुत बढ़ी है। और ये जो प्रमोटर आपको जेपी एसोसिएट्स दिख रहा है उसका कुछ भी लेना देना इसके फाइनेंशियल्स या इसके एक्टिविटीज पे नहीं है, इसको लेकर के ही बोर्ड ने अपडेट दिया। यहां देखेंगे clarification on corporate announcement third June 2024।
जो एसबीआई और आईसीआईसीआई के द्वारा जेपी एसोसिएट्स के इंसॉल्वेंसी को लेकर के फाइल किए गए थे, उसके कारण इसको भी रूमर बनाया गया है। यहाँ थोड़ा समझिए, dear sirs, this is the reference to our corporate announcement dated 3 June 2024 intimating about the admission of Jaiprakash Associates Limited under the promoter company in corporate insolvency resolution process under section 7 and the Insolvency and Bankruptcy Code 2016। ये इसके प्रमोटर हैं जो इस समय इंसॉल्वेंसी के थ्रू जाते दिख रहा है। अब आगे देखेंगे, we are receiving the query from share holders expressing their concern about the status of Jaiprakash power venture limited. चूंकि रूमर्स पढ़ा तो जो इसके शेयर होल्डर हैं उनका तो कंसर्न होगा ही, इसी कंसर्न को लेकर के बोर्ड ने अपडेट दिया है। क्या अपडेट दिया है? In this respect this is to explain that the disclosure was given pursuant to the compliance of SEBI, जो इंसॉल्वेंसी को लेकर के दिखा था। जेपीवीएल यानी जयप्रकाश पावर लिमिटेड जो कि JP POWER है, is a separate legal entity managed by a separate board of director and team of executive. ये एक सेपरेट एंटिटी है जो सेपरेट बोर्ड सेपरेट टीम के द्वारा रेगुलेट किया जाता है। The plants are operating smoothly at optimum capacity. Optimum capacity पे कंपनी इस समय ऑपरेशनल है। उसके बाद देखेंगे, because of our above independent, because of above development there is no impact on the operational performance and financial wellbeing of the company. ये जो कंसर्न बना है, ये जो इंसॉल्वेंसी की न्यूज आई है, इसके कारण JP POWER पे ना ही ऑपरेशनल परफॉर्मेंस कुछ निगेटिव रहा है, ना ही कंपनी के वेलबींग फाइनेंशियल्स पे कुछ इंपैक्ट हुए हैं। इस चीज को आपको समझने चाहिए। आज के वॉल्यूम लगभग लगभग 4.6 करोड़ का रहा। Fundamentally there is no any concern, बिल्कुल कंसर्न नहीं है। टेक्निकली स्टॉक वीक है, इस चीज को मैं डिनाई नहीं करूंगा। टेक्निकली जो ट्रेंड के रिवर्सल हैं वो रिवर्सल आपको 21 के ऊपर दिखेंगे। एक बार इस लेवल को अगर ब्रेकआउट करे तो ही बड़ा ट्रेंड दिखेगा। हालांकि ये ऑलरेडी सपोर्ट को भी ब्रेकडाउन कर दिया है, ये प्रीवियस सपोर्ट को रिस्पेक्ट किया। यहाँ देखेंगे ये कंसोलिडेट जोन है और प्रीवियस रेजिस्टेंस यहाँ पे सपोर्ट बना। अब ये एक रेंज कंसोलिडेट हो सकता है। बड़े ट्रेंड, बड़े ट्रेंड इन द सेंस कि 34, 40, 60 जैसे टारगेट 21 के ऊपर के क्लोजिंग पर ही दिखेंगे। आई होप ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा। Thank you for watching this video.